Hey there, welcome back to our channel NA CLASS ROOM. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है दुआ। इस वीडियो में हम जानेंगे दुआ का मतलब english में क्या होता है और इसी के रिलेट हम एक सेंटेंस भी देखेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सारे वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँचें। दुआ को हम english में बोल सकते हैं सप्लीकेशन, सप्लीकेशन और प्रेयर, प्रेयर। दुआ को हम english में बोलेंगे सप्लीकेशन और प्रेयर। एग्जाम्पल देखें दुआ के लिए, जैसे है अब करने के लिए कुछ नहीं है लेकिन आशा और प्रार्थना करें। मतलब कि अब करने के लिए कुछ भी नहीं है। सपोज़ कि कोई इंसान बीमार है और उसका इलाज नहीं हो रहा, ठीक से कुछ और, अ, रिकवर नहीं हो रहा, तो हम बोलेंगे कि अब करने के लिए कुछ भी नहीं है, दवाई ववाई सब कुछ दे दिया, करने के लिए कुछ भी नहीं है, अब सिर्फ आशा है, उम्मीद रखो और दुआ करो, दुआ करके उम्मीद रखो, यहाँ पे ये कहा जा रहा है। तो english में बोलेंगे there is little else to do now but hope and prayer. There is little else to do now but hope and prayer. अब करने के लिए कुछ और नहीं है लेकिन आशा और प्रार्थना करें। सो गाइस, आई होप आपको इस वीडियो का टॉपिक समझ में आया होगा और आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye.